एक बहुत पुराने समय की बात है, एक समुद्र तट पर एक गाव था। उस गाव में एक बड़ा ही रहस्यमय समुद्र था, जिसके गहराई में कई अनोखी और रहस्यमय चीजे छिपी हुई थी। लोग कहते थे कि उस समुद्र में एक जलपरी भी निवास करती है, डौट एक दिन गाव के एक नौकायन का बेटा नामक राहुल समुद्र के किनारे खेल रहा था। अचानक उसने देखा कि समुद्र की उपरी सतह पर एक सुंदर और रूपसी लड़की तैर रही थी। वह थोड़ी ही देर में गायब हो गई, लेकिन उसकी सुंदर्ता और अध्भुत्ता ने रहुल का मन महलिया डौट रहुल ने अपने दोस्तों को बताया, लेकिन कोई भी उसकी बातों में विश्वास नहीं करता था। फिर भी राहुल ने तै कि वह जलपरी को खोजेगा। उसने एक नाव तयार की और समुदर में निकल पड़ा डौट दिन बीट गए। लेकिन राहुल को जलपरी का पता नहीं चला। वह निराश होकर घर वापस लोट आया। लेकिन राहुल का मन अब भी उस जलपरी में ही लगा रहा डौट फिर एक दिन राहुल ने फिर से नाव लेकर समुदर में निकला। इस बार उसने समुदर के अंतिन किनारे तक जाकर देखा और वहा उसने वास्तव में जलपरी को देखा। वह उसकी सुंदर्ता और आकर्शन में खो गया। जलपरी ने उसको अपने साथ ले जाने का प्रस्ताव दिया, लेकिन राहुल ने उसको अपने गाउं में वापस ले जाने का इनकार कर दिया. उसने समझा कि उसकी जिन्दगी वास्तव में उसके गाउं में ही है. वापस आकर राहुल ने अपने गाव की लोगों को अपने अनुभव का बयान किया लोग राहुल की बातों में विश्वास नहीं करते थे लेकिन उसने उन्हें जलपरी द्वारा दिये गए आशिरवाद का सबूत दिया और वे समझ गए कि वास्तव में जलपरी हैं डॉट जलपरी की मुद्रा राहुल को गाव में खुशियों से भर दिया वह अब भी समुद्र के किनारे अकेले जाता और जलपरी के साथ वक्त बिताता लोग उसके इस रहस्य में अनुभव को सुनकर आश्चर्यच्कित रह गए और उसके बाद गाव के लोग राहुल की कहानी सुनकर प्रभावित हुए और उसकी विश्वास्योग्यता में विश्वास करने लगे राहुल ने उन्हें समुद्र के रहसियों के बारे में बताया और उनकी जानकारी को बढ़ावा दिया उसने गाउं के बच्चों को समुद्र के महत्व के बारे में सिखाने का काम शुरू किया डौट राहुल की जलपरी के साथ दोस्ती बढ़ती रही और वह हर बार समुद्र के किनारे जाता और उससे मिलता था। उसकी जिन्दगी में जलपरी की मौजूदगी से उसका साहस और उत्साह और भी बढ़ गया। धीरे धीरे राहुल ने अपने गाव को समुद्र के प्राकृतिक संसाधनों के प्रती जागरूप किया और लोगों को समुद्र के संरक्षन के महत्व के बारे में शिक्षा दी उसका योगदान गाव की आर्थिक और सामाजिक स्थिती में सुधार करने में बहुत महत्वपूर्ण साबित हुआ डौत इस प्रकार राहुल ने जलपरी की मुलाकात से न केवल अपने जीवन को आगे बढ़ाया बलकि अपने समुद्र के साथी के साथ गाव की प्रक्ती मे भी महत्वपूर्ण योगदान दिया यह कहानी हमें यह सिखाती है कि अकसर हमें जीवन में नई चीजों को खोजने की आवश्यक्ता होती है और उन्हें समझने की कोशिश करनी चाहिए धैर्य और संधर्ष के माध्यम से हम अपनी मन्जिल को हासिल कर सकते हैं और अपने ल अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगा तो कृपिया इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें आपके सहयोग और समर्थन के बिना हम यहां तक नहीं पहुँच पाते आपके लाइक, कमेंट् अगर आपके पास कोई सुझाव है या आप किसी विशेश विशेपर वीडियो देखना चाहते हैं तो कृपिया नीचे कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं हमारे चैनल पर आने वाले दिनों में और भी मज़ेदार और ग्यान वर्धक वीडियो आने वाले हैं इसलिए बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो की नॉटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके धन्यवाद दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए खुश रहें स्वस्थ रहें और सीखते रहें जय